इस लेसन को करने के बाद आप जान सकेंगे आउटपुट क्या है, इसके कितनी किसमे है, आम इस्तमाल होने वाली आउटपुट डिवाइसेज कौन सी हैं? कंप्यूटर के बारे में अभी हमने ये देखा कि कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर को इंपुट कैसे दी जाती है, और इसके साथ कौन सी इंपुट डिवाइसेज लगाई जाती हैं? अब हम देखेंगे कि कंप्यूटर से आउटपुट कैसे ली जाती है, जिस तरह इंट्रड़क्शन टू कम्प्यूटर से आप इसे रिवाइज कर सकते हैं। इस किसम की सुरते हाल में आपको कम्प्यूटर से जो आउटपुट दरकार होती है उसे हाट कॉपी कहते हैं। अब हम देखते हैं कि हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी की मदद से हम किस किसम का डेटा या इंफॉमेशन कम्प्यूटर से हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले टेक्स्ट यानि लिखाई एक आउटपुट की किसम है। रोज मर्रा की जिन्दगी में खत, मेमू और रसीदें इस किसम की आउटपुट के मिसाल हैं। इसके अलावा कम्प्यूटर से ग्रैफिक्स यानि तस्वीरों की आउटपुट भी हासिल की जाती है। आवास या साउंड भी एक कम्प्यूटर आउटपुट की किसम है, जोके स्पीकर्स की मदद से कम्प्यूटर में से सुनी जा सकती है। अगर हम इन तीनों कम्प्यूटर आउटपुट की किसमों को मिलाकर उनका इस्तिमाल करें, तो ये मल्टी मीडिया आउटपुट कहलाएगी, क्यूंकि इसमें एक से ज्यादा आउटपुट मेडियम्स इस्तिमाल किये जा रही हैं। मल्टी का लोगवी माइनी है एक से ज्यादा। मसलिन रोज मारा की जिन्दगी में कोई सा भी काम ये प्राजेक को बेहतर तरीके से करने के लिए हम प्रेजन्टेशन्स का इस्तिमाल करते हैं। इन प्रेजन्टेशन्स में टेक्स्ट, इमिजेज, ग्राफ्स और आउडियो यानि अवाज का इस्तिमाल किया जाता है। आप कंप्यूटर के जिरिये मल्टी मीडिया इस्तिमाल करके ये काम ज्यादा असानी और बेहतर तरीके से कर सकते हैं। आउटपुट डिवाइसेज, आउटपुट लेने के लिए जिस डिवाइस की जरूरत होती है, उसे आउटपुट डिवाइस का जाता है। आम इस्तमाल होने वाली आउटपुट डिवाइसेज में प्रिंटर्स, मॉनिटर्स और स्पीकर्स शामिल हैं। आईए, हम इन आउटपूट डिवाइसिस का तफसील से जाइजा लेते हैं. प्रिंटर्स प्रिंटर एक ऐसी डिवाइस है, जो कम्प्यूटर पर महफूज किया हुआ टेक्स्ट और इमेजिज एक कागस पर मुंतकिल करनी के लिए इस्तमाल होता है. इसका मतलब ये है कि किसी भी इन्फोर्मेशन की हार्ट कॉपी हासिल करनी के लिए हमें प्रिंटर की जरूरत होती है. प्रिंटर्ज कई किस्म के होते हैं. इस वक्त आप मुख्तलिक किसम के प्रिंटर्ज स्क्रीन पर देख रहे हैं. हम इन सब को बारी-बारी तफसील से देखेंगे. डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्ज इस किसम के प्रिंटर को डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहा जाता है. अजमुए की एक खास शकल को कहते हैं, जैसा के आप देख रहे हैं. Dot Matrix Printer एक टाइपराइटर की तरह काम करता है. इसमें नुक्तों की मदद से काघज पर अलफाज बनाने और चापने के लिए Pins इस्तमाल होती हैं. ये Pins इंक रिबन पर जा कर लगती हैं, जिसकी वज़ा से इंक पेपर पर मुन्तकिल हो जाती है. एक Pins से एक नुक्ता बनता है और बहुत से नुक्ते मिलकर एक केरेक्टर बनाती हैं, जिसकी आप स्क्रीन पर नुक्तों की मदद से केरेक्टर लिखा हुआ देख रही हैं. ये एक वक्त में एक केरेक्टर प्रिंट करता है. आम तौर पर Dot Matrix Printer एक सेकंड में तीन सो करेक्टर प्रिंट करता है. ये सबसे पुरानी प्रिंटिंग टेक्नोलोजी है. मशूर Dot Matrix Printers में Epson और Microline Dot Matrix Printers शामिल हैं. Line Printers ये जो printer अब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसको Line Printer कहते हैं. ये printer भी Dot Matrix Printer की तरह है. अलबता इसे Line Printer इसलिए कहते हैं, क्यूंकि ये एक वक्त में एक करेक्टर की बजाए एक Line Print करता है. इसमें भी Pins एक Line और Chain की सूरत में लगी होती हैं. इन Pins की मदद से एक Line के तमाम करेक्टर इकठे Print होते हैं. ये Speed और Quality के लिहाज से Dot Matrix Printer से ज्यादा बेहतर होता है. आम तोर पर Line Printer की मदद से एक मिनट में 1200 Lines प्रिंट की जा सकती हैं. तेज तरीन Line Printers में टेली T6218 और Printronics P520 शामिल हैं. Laser Printers ये देखिए, ये दुनिया के सबसे बहतरीन किसम के Printer की एक तस्वीर है. इस किसम के Printer को Laser Printer कहते हैं. ये Printing की Quality के लिहाज से दूसरे Printer से काफी बहतर होता है. ये एक Photocopier Machine की तरह काम करता है. लेजर प्रिंटर आम तौर पर एक वक्त में एक Line या लवज चापने की बजाए एक साथ पूरा पेज चापता या Print करता है. आम तौर पर इसके जर्ये एक मिनट में 6 Pages प्रिंट किये जा सकते हैं. लेजर प्रिंटर में Powdered Ink एक कार्ट्रिज में डाल कर इस्तमाल की जाती है. मगर ये प्रिंटर कीमत में दूसरे प्रिंटर के मुकाबले में कुछ महंगे होते हैं. ज्यादा इस्तमाल होने वाले लेजर प्रिंटर में HP LaserJet और Samson शामिल हैं. इसको Ink Jet Printer इसलिए का जाता है क्यूंकि इसमें कागस पर इंक मुंतकिल करने के लिए इंक को Nozzles में से गुजारा जाता है. जिस तरह डाट मैट्रिक्स प्रिंटर में एक पिन एक डाट बनाती है, इसी तरह इंक Jet Printer में भी एक नोजल एक डाट बनाती है. Ink Jet Printers प्रिंटर्स प्रीमत में आम तोर पर सस्ते होते हैं. मशूर Ink Jet Printers में HP, Lexmark और Epson के प्रिंटर्स शामिल हैं. Screen Displays इस वक्त आप जो आउटपुट डिवाइस देख रहे हैं, इसे Monitor कहते हैं. ये कंप्यूटर की बुनियादी आउटपुट डिवाइस है. Monitor देखने में एक आम टिवी जैसा होता है. इसके जरीए हम कंप्यूटर में मौजूद, Text, Images और दूसरे Software देखने हैं और आसानी से इस्तवाल कर सकते हैं. Monitors कई किस्मों के होते हैं. हम इन में से CRT Monitors, LCD Monitors, Multimedia Projectors के बारे में आपको बताएंगी. CRT Monitors इस वक्प आप एक आम CRT Monitor, यानि Cathode Red Tube वाले Monitor को अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं. जो भी आप स्क्रीन पर देखती हैं, उसको Display कहते हैं. जिस तरह TV पर कुछ बटन्स लगे होते हैं, इसी तरह Monitors पर भी कुछ बुनियादी बटन लगे होते हैं, जो हर किसम के Monitors पर मौजूद होते हैं. इन में से एक पावर बटन होता है और बागी बटन स्क्रीन के Display को ठीक करने या उसको बेहतर बनाने के लिए इस्तमाल होते हैं. ज्यादा इस्तमाल होने वाले Monitors में, Philips Professional Brilliance 107P और Samsung Sync Master 551V शामिल हैं. LCD Monitors, क्या ये भी Monitors है? जी हाँ, इस किसम के Monitors को LCD Monitors का नाम दिया जाता है. इन में Liquid Crystals इस्तमाल किये जाते हैं, जो के आम तोर पर Scientific Calculators में इस्तमाल किये जाते हैं. इस किसम के Monitors की खासियत इनकी खुबसूर्ती और इनके वजन और Size में है. CRT Monitors के मकाबले में ये पतले होती हैं, इसलिए इनको छोटी से छोटी जगा पर आसानी से रखा जा सकता है. जैसा के आम देख रही हैं के LCD Monitors पर भी वो ही बन्यादी बटन लगे हुए हैं, इन बटन्स का यहाँ पर भी वो ही फांक्शन है, जो के दूसरी किसमों के Monitors पर होता है. मशूर LCD Monitors में Samsung Sync Master LCD, Sony LCD Monitor और Dell LCD Monitor शामिल हैं. Multimedia Projectors Monitors को तो हमने देख लिया, अब हम Multimedia Projectors के बारे में सीखते हैं. कभी अब सिनमा घर गए हैं? क्या आपने कभी सोचा कि जो फिल्म आप अपने घर में छोटी सी TV स्क्रीन पर देखते हैं, वो ये फिल्म एक सिनमा के अंदर बड़े परदे पर कैसे नजर आती है? ये सब कमाल Multimedia Projector का है. इसे Multimedia Projector इसलिए कहते हैं, क्योंकि ये ना सिर्फ Monitor की डिस्पले को बड़ा और Enlarge करता है, और किसी परदे या दिवार की ऊपर पर प्रजेक्ट करता है, बलकि इसके जरीए हमें आवाज भी आती है. प्रोजेक्टर का काम एक Magnifying Glass के काम जैसा होता है, क्योंकि ये बिलकुल उसी की तरह एक तस्वीर को उसके Original Size से बड़ा कर देता है. एप्सोन, PowerLight 811 Multimedia और तोशिभा Digital Multimedia Projector के Multimedia Projectors ज्यादा मशूर हैं. Speakers, वो Output Device जिसके जरीए हम कम्प्यूटर में महफूज की हुई आवाज सुनते हैं, उसे Speakers कहते हैं. बाजार में मुख्तलिफ टाइप्स के Speakers दस्तियाब हैं. कम्प्यूटर स्पीकर्स आम स्पीकर्स से मिलते जुलते होते हैं. एक कम्प्यूटर के साथ यूजिली दो स्पीकर्स लगे होते हैं. गौर करें कि इस वक्त आप इन्हीं स्पीकर्स की जरीए मेरी आवाज सुन रही हैं. स्पीकर्स में Yamaha 5.1 और Logitech Z640 और दूसरे काफी मशूर हैं. Summary इस लेसन में आपने देखा कि आउटपुट किसे कहते हैं और इसकी कितनी किसमें हैं. इसके अलावा आम इस्तमाल होने वाली आउटपुट डिवाइसे में प्रिंटर्स, मॉनिटर्स और स्पीकर्स वगेरा शामिल हैं.